परिचय अरे अमित, तुम क्या कर रहे हो? कुछ भी नहीं पिता जी, मुझे आप से कुछ पूछना है हाँ, हाँ, पूछो पिता जी, हमारे देश की जनसंख्या वृध्धी दर क्या है? अच्छा प्रशन है बेटा हम अफकलच का उप्योग करके वृध्धी दर का पता लगा सकते हैं हम वृध्धी दर निकालने में अफकलच का उप्योग कैसे कर सकते हैं, पिता जी? क्या तुम इसके बारे में और अधिक जानना चाहते हो? हाँ पिता जी, तो आओ, अपने इस नए अध्याय में हम अफकलज के अनुप्रयोगों के बारे में विस्तार से चर्चा करें। इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। राशी के परिवर्तन की दरपता लगाना, फलनों के वर्थमान और हिरासमान अंतरालों का विसलेशन करना, एक वक्र पर सपर्शरेखा का समीकरन ग्याद करना, एक वक्र पर अभी लंब का समीकरन ग्याद करना, अफकलनों का उप्योग करके मूलों का अनुमान लगाना, एक बंद अंतराल में एक फलन का उच्चिष्ट और निमनिष्ट मान ग्याद करना। राशी के परिवर्तन की दर। अफकलच को एक फलन के परिवर्तन की तातकालिक दर द्वारा परिभाशित किया जाता है। इसका मानक उधारण ये है कि यदि F-T समय T पर एक वस्तो की इस्थिती दर्शाता है तब F-T समय T पर वस्तो की चाल को दर्शाता है। आईए एक उधारण लेते हैं जहां परिमान समय के साथ बदलता है। यदि Ft बराबर जिवानों की संख्या है, तब Ft बराबर जनसंख्या वृत्थिदर है। यदि Ft बराबर रेडियो धर्मी पदार्थों की मात्रा है, तब Ft बराबर चै की दर है। उधारन धादू की एक वर्गाकार चादर की भुजा 3 cm प्रती मिनट की दर से पढ़ रही है। यदि उसकी भुजा 10 cm लंबी है, तब चादर का क्षित्रफल किस दर से पढ़ेगा। हल, मान लिजिए कि समय T पर चादर की भुजा X है, तथा A शित्रफल है, तो ये दिया गया है कि dx बटा dt पराबर 3 cm प्रती मिनट, इसे समी करण 1 से चिनित करें, तथा A पराबर X वर्ग को समी करण 2 से चिनित करें। समी करण 2 का T के सापेक्ष अवकलंद करते हैं, तो हमें प्राप्त होगा dA बटा dt बडाबर 2X गुणा dx बटा dt, समी करण 1 से dA बटा dt बडाबर 6X, अब शेद्रफल के परिवर्टन की तर यदि X बडाबर 10 cm है, तब X पर dA बटा dt बडाबर 10 होगा, जो की बडाबर होगा 6 गुणा 10 अर्थात, 60 वर्ग सेंटिमीटर प्रती मिनट के. वर्दमान और हिरासमान फलन एक फलन F एक खुले अंतराल आई पर वर्दमान होता है, यदि X2 से छोटे अंतराल X1 में कोई दो संख्याएं X1 और X2 के लिए F, X1, F, X2 से छोटा या पराबर है को इंगित करती हैं, एक फलन F एक खुले अंतराल आई पर वर्दमान होता है, यदि X2 से छोटे अंतराल X1 में कोई दो संख्याएं X1 और X2 के लिए F, X1, F, X2 से बड़ा या पराबर है को इंगित करती हैं, एक फलन F एक खुले अंतराल आई पर निरंतर वर्दमान होता है, यदि X2 से छोटे अंतराल X1 के साथ आई के अंतरगत करतेक X1, X2 के लिए हमारे पास F, X1, F, X2 से छोटा है, जिसकार्थ है, X के बढ़ने से F, X बढ़ेगा, एक फलन F, एक खुले अंतराल आई पर निरंतर हिरासमान होता है, यदि X2 से छोटे अंतराल X1 के साथ आई के अंतरगत करतेक X1, X2 के लिए हमारे पास F, X1, F, X2 से बढ़ा है, जिसकार्थ है, X के बढ़ने से F, X घटेगा, फलन जो ना ही वर्थमान है और ना ही हिरासमान है, आईए एक उधारन लेते हैं, नीचे दिया गया फलन है Y पराबर कॉस X, प्रमे, माना की F, एक बंद अंतराल A, B पर सतत है, तथा खुले अंतराल A, B पर अफकलन किया जा सकता है, तब, F, बंद अंतराल A, B में पर्दमान होता है, यदि, खुले अंतराल A, B के अंतरगत प्रतेक X के लिए F-X शुने से पड़ा है, F, बंद अंतराल A, B में हिरासमान है, यदि, खुले अंतराल A, B के अंतरगत प्रतेक X के लिए F-X शुने से छुटा है, F, बंद अंतराल A, B में एक अचर फलन है, यदि, खुले अंतराल A, B के अंतरगत हर X के लिए F-X शुने के बराबर है, उदारण एक अमान ग्यात कीजिए जिसके लिए fx बराबर x वर्ग घटा 2ax जमा 6 निरंतर वर्दमान हो जब x 0 से पड़ा है हल हमें क्यात है fx बराबर x वर्ग घटा 2ax जमा 6 fx का x के सापेक्ष अफगलन करते है f-x बराबर 2x घटा 2a बराबर 2 कुणा x घटा a f-x 0 से पड़ा है यदि 2 कुणा x घटा a 0 से पड़ा है अत्वा यदि x a से पड़ा है अत्यव a 0 से पड़ा या बराबर है क्योंकि x 0 से पड़ा है स्पर्श रेखा और अभी लंब माना की y पराबर fx एक्स के सापेक्ष y का अफगलज अर्थात x1y1 पर dy बटा dx x1y1 पर वक्र y पर एक्स के f के लिए स्पर्श रेखा की धलान को प्रदशित करता है तब x1y1 पर वक्र के लिए स्पर्श रेखा का समेकरान y घटा y1 बराबर x1y1 पर dy बटा dx x घटा x1 होता है जैसा कि हम चानते हैं कि संपर्ख स्थल पर अभी लंब रेखा स्पर्श रेखा के लंबवत होती है अतेव x1y1 पर अभी लंब की धलान x1y1 पर घटा 1 बटा dy बटा dx होता है x1y1 पर वक्र y पराबर x के f के लिए अभी लंब का समेकरान y घटा y1 बराबर x1y1 पर घटा 1 बटा dy बटा dx गुणा x घटा x1 होता है विशेश इस्थिति यदि स्पर्श रेखा की धाल 0 हो तब 10θ बटा बराबर 0 एवं इसलिए थीटा बराबर 0 जिसका तादपर है कि स्पर्श रेखा x अक्ष के समानांतर होती है अता बिंदू x1y1 पर स्पर्श रेखा का समेकरान y बराबर y1 के द्वारा दिया जाता है यदि थीटा का मान पाई बटा 2 के समतुले होता है तब 10θ का मान अनंत के समतुले होगा जिसका तादपर है कि स्पर्श रेखा x अक्ष के लंबवत है अर्थात y अक्ष के समानांतर है इसलिए x1y1 पर स्पर्श रेखा का समेकरान x बराबर x1 द्वारा दिया जाता है उधारान वक्र के लिए स्पर्श रेखा और अभी लंब की धलान ग्याद कीजिए एक पटा 2 एक पटा 2 पर वर्गमोल x जमा वर्गमोल y बराबर 1 हल वक्र का समीकरान वर्गमोल x जमा वर्गमोल y बराबर 1 है इसे समीकरान एक से चिन्नित करें X के सापेक्ष समिकरण एक का अवकलन करने पर हमें प्राप्त होता है एक बटा दो गुणा वर्गमोल X जमा एक बटा दो गुणा वर्गमोल Y गुणा डी वाई बटा डी एक्स बराबर 0 है अथवा डी वाई बटा डी एक्स बराबर गुणा वर्गमोल Y गुणा एक्स अतैव एक बटा दो एक बटा दो पर स्परश रेखा की ठाल गुणा वर्गमोल एक बटा दो बटा एक बटा दो बराबर घटा एक है तथा एक बटा दो एक बटा दो पर वक्र के लिए अभी लंब की ढाल घटा एक बटा घटा एक बराबर एक है सन्निकटन X के सापेक्ष Fx का अफगलज इस प्रकार परिभाशित किया जाता है F' X लगभग Fx जमा डेल्टा X घटा Fx बटे डेल्टा X के बराबर है ये इंकित करता है कि Fx जमा डेल्टा X बराबर Fx जमा डेल्टा X गुणा F' X जो Fx जमा डेल्टा X का सन्निकट मान कहलाता है अफगलन का उप्योग करते हुए 9996 के चतुर्थु मूल का सन्निकट मान ग्यात कीजे हल हम जानते हैं कि 9996 पराबर है 10,000 घटा 4 के जो की पराबर होगा 10 की घट 4 घटा 4 के चलिए माना की X बराबर 10 की घट 4 और डेल्टा X बराबर घटा 4 है अतैव X जमा डेल्टा X बराबर 996 होगा माना की Y बराबर X की घट 1 बटा 4 जो की बराबर है 10 की घट 4 गुणा 1 बटा 4 के जो बराबर होगा 10 के अतैव DY बटा DX बराबर है 1 बटा 4 गुणा X की घट 3 बटा 4 के अतैव Y जमा डेल्टा Y बराबर डेल्टा X गुणा DY बटा DX जमा Y है अभी सूत्र में मान डखने पर हमें 996 का चतुर्थ मूल पराबर गटा 4 गुणा 1 बटा 4 गुणा X गात 3 बटा 4 जमा 10 प्राब्द होगा इसकी करना करके हल करने पर हमें 9.999 प्राब्द होगा अता 9996 के चतुर्थ मूल का सन्निकट मान 9.999 है उचिस्थ और निमनेश्थ एक फलन का उचिस्थ मान वो होता है जो बिंदू के पास बिंदू के दोनों तरफ किसी भी अन्ने मान से अधिक्तम होता है इसे सापेक्ष उचिस्थ कहा जाता है सापेक्ष उचिस्थ माना की Fx फलन एक वास्तविक मान वाला फलन है तथा Fx के प्रांद में C एक अभियंतर बिंदू है तब X बराबर C पर Fx एक सापेक्ष उचिस्थ कहलाता है यदि H के सभी धनात्मक तथा रनात्मक मानों के लिए जहां Fc, F of, C जमा एच से बड़ा है परियाप्त छोटा हो एक फलन का निमनिश्थ मान एक फलन का निमनिश्थ मान वो होता है जो बिंदू के ठीक पास बिंदू के दोनों तरफ किसी भी अन्यमान से निमनिश्थ होता है इसे सापेक्ष निमनिश्थ कहा जाता है सापेक्ष निमनिश्थ माना की Fx फलन एक वास्तविक मान वाला फलन है तथा fx के प्रांद में c एक अभियंतर बिंदू है तब x बराबर d पर fx एक सापेक्ष निमनिश्ट कहलाता है यदि h के सभी धनात्मक तथा रनात्मक मानों के लिए जहां fd f of d जमा h छोटा है परियाप्त छोटा हो प्रथम अफकलज परीक्षण एक फलन का प्रथम अफकलज अर्थात f-x ग्याद कीजिए दो प्रथम अफकलज को 0 के बराबर मानते हैं अर्थात f-x बराबर 0 तथा वास्तविक मूलों के लिए परिरामी समिकरण को हल करते हैं अर्थात माना की x बराबर c, d इत्यादी ये उचिष्ट और निम्निष्ट के बिंदू हैं तीन माना की x बराबर c, इन में से कोई बिंदू हैं यदि f-x की राशी धनात्मक से धनात्मक हो जाती है अर्थात x, c, c के नस्दीक से छुटा है के लिए f-x, 0 से बढ़ा है तथा x, c, c के नस्दीक से बढ़ा है के लिए f-x, 0 से छुटा है तब x बराबर c, सापेक्ष उचिस्ट का एक बिंदू है यदि f-x की राशी धनात्मक से धनात्मक हो जाती है अर्थात XC, C के नस्दीक से चुटा है, के लिए F-X 0 से चुटा है, तथा XC, C के नस्दीक से पड़ा है, के लिए F-X 0 से बड़ा है, तब X बराबर C, सापेक्ष निमनिश्ट का एक बिंदू है. 4. यदि F-X की राशी नहीं बदलती है, तब C, ना तो सापेक्ष उच्चिष्ट का कोई बिंदू है, और ना ही सापेक्ष निमनिश्ट का कोई बिंदू है. इस तरह का बिंदू, नती परिवर्तन बिंदू कहलाता है. उच्चिष्ट और निमनिश्ट दितिये अफकलज परिक्षन माना की F अंतराल आई पर परिभाशित एक फलन है, तथा C आई के अंतर गाता है. माना की F, C पर दो बार अफकलनिये है, तब एक्स बराबर C के सापेक्ष उच्चिष्ट का एक बिंदू है. यदि F-C बराबर 6 तथा F-C शून से चुटा है. F-C का मान F के सापेक्ष उच्चिष्ट मान होता है. एक्स बराबर C सापेक्ष उच्चिष्ट का एक बिंदू है. यदि F-C बराबर 6 तथा F-C शून से बड़ा हो. F-C का मान F का सापेक्ष उच्चिष्ट मान होता है. परीक्षन विफल हो जाता है यदि F-C बराबर 6 है तथा F-C बराबर 6 है. इस इस्तिती में हम प्रथम अफकलज परीक्षन का उप्योग करके ग्याद करते हैं कि सीख एक सापेक्ष उचिस्ट, सापेक्ष निमनेश्ट अथ्वा नतीब परिवर्तन का पिंदु है। एक बंद अंतराल में फलन का उचिस्ट और निमनेश्ट मान। फलन का उचिस्ट मान। फलन का निमनेश्ट मान। माना की F एक बंद अंतराल आई पराबर AB पर एक सतक फलन है तब F निरपेक्ष उचिस्ट मान होता है तथा F I में कम से कम एक बार इसे ग्रहन करता है। इसके अलावा F निरपेक्ष निमनेश्ट मान होता है तथा F I में कम से कम एक बार इसे ग्रहन करता है। प्रमय, माना की F एक बंद अंतराल आई पर एक अफ कलच फलन है तथा माना की C I का कोई आंतरिक बिंदू है तब F' C बराबर शूनने होता है यदि F C पर अपना निरपेक्ष उचिस्ट मान प्राप्त करें। F' C बराबर शूनने होता है यदि F C पर अपना निरपेक्ष उचिस्ट मान प्राप्त करें। कारे नियम चरण एक अंतराल में F के सभी महत पूर्ण बिंदू ग्याद कीजिए अर्थात बिंदू X ग्याद कीजिए जहां या तो F' X बराबर शूनने है या F अफ कलनी है नहीं है। चरण दो अंतराल के अंतबिंदू लें। चरण तीन अंतबिंदू में F के मान का परीकलन कीजिए। उधारण प्रथम अफकलज परिक्षन का उप्योग करते हुए फलन fx बड़ाबर 2x घन घटा 9x वर्ग घटा 24x के लिए सापेक्ष उच्चिस्थ और सापेक्ष निमनिष्थ बिंदूं को ग्याद कीजिए हल हम निमनिफलन को हल करके 6 गुणा x वर्ग घटा 3x घटा 4 प्राप्त करेंगे अब हम समीकरण का गुणंखंड इस प्रकार कर सकते हैं 6 गुणा x घटा 4 गुणा x जमा 1 अब जब एक्स बरापर 4 है तब एक्स चार से छुटा है ये इंगित करता है कि f-x 0 से छुटा है x 4 से बड़ा है ये इंगित करता है कि f-x 0 से बड़ा है अब एक्स बरापर 4 पर f-x सा पेक्ष निमनिच्ठ है जब एक्स बरापर गटा 1 है तब एक्स गटा 1 से छुटा है ये इंगित करता है कि f-x 0 से बड़ा है x गटा 1 से बड़ा है ये इंगित करता है कि f-x 0 से छुटा है अतैव x बराबर घटा एक पर fx सापेक्ष और चिस्ट है उधारा एक 20 cm लंबे तार को दो भागों में किस तरह विभाजित किया जाना चाहिए कि यती एक भाग को वर्ग में तथा दूसरे भाग को वृत में इस तरह मोड़ा जाता है कि उन दो समतल आकृतियों के छित्रफल का योगफल निमनिश्ठ हो हल माना की एक भाग एक्स है तब दूसरा भाग 20 घटा एक्स होगा माना की एक्स वर्ग का परिमाप है तथा 20 घटा एक्स वृत्त की परिदी है तब कुल क्षित्रफल होगा ए पराबर एक्स बटा चार संपून वर्ग जमापाई कुणा बीस घटा एक्स बटा दो पाई संपून वर्ग है जो की पराबर होगा एक्स वर्ग बटा सोला जमापीस घटा एक्स वर्ग बटा चार पाई के अतैव डी ए बटा डी एक्स बडाबर एक्स बटा आठ घटा बीस घटा एक्स बटा दो पाई चरम मानों के लिए डी ए बटा डी एक्स बडाबर शून ने ये इंगित करता है कि एक्स बटा आठ घटा बीस घटा एक्स बटा दो पाई बडाबर शून ने है यह इंगित करता है कि Pai कुणा X घटा 80 जमा 4X बराबर 0 यह इंगित करता है कि X बराबर 80 बटा Pai जमा 4 इसके अलावा D2A बटा DX वर्ग बराबर 1 बटा 8 जमा 1 बटा 2 Pai 0 से बढ़ा है इस पकार दो सम्तल आकृतियों का खित्रफल निमनिश्ठ होगा जब X बराबर 80 बटा पाई जमा चार हो एक वर्ग बनाने वाले भाग की लंबाई 80 बटा पाई जमा चार है तब दूसरे भाग की लंबाई होगी 20 घटा 80 बटा पाई जमा चार जो की बराबर है 20 बटा पाई जमा चार के इस प्रकार भाग की लंबाई होनी चाहिए 80 बटा पाई जमा चार सेंटिमीटर और 20 पाई बटा पाई जमा चार सेंटिमीटर क्या आप जानते हैं सर आईसेक न्यूटन ने अफकलच के विकास में बहुत बड़ा योगदान दिया है गोट फ्रेद विलहेम लेबनीज एक जर्मन दार्शनिक गणी तग्य और तर्क शास्त्री थे जिन्होंने सौव लंबन से कलन का विकास किया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं एक अफकलच को इस तरह से परिभाशित किया जा सकता है कि ये एक फलन की तातकालिक परिवर्थन की दर देता है फलन एफ एक खुले अंतराल आई पर वर्थमान होता है यदि एकस दो से छोटे अंतराल एकस एक में कोई दो संक्षेप में एकस एक और एकस दो के लिए एकस एकस दो से चोटा या बराबर है को इंगित करती है फलन एफ एक खुले अंतराल आई पर हिरासमान होता है यदि एकस दो से छोटे अंतराल एकस एक में कोई दो संक्षेप में एकस एक और एकस दो के लिए एकस एकस दो से बड़ा या बराबर है को इंगित करती है खुले अंतराल आई पर एक फलन एफ निरंदर वर्दमान होता है यदि एकस दो से छोटे अंतराल एकस एक के साथ आई के अंतरगत प्रतेक एकस एकस दो के लिए हमारे पास एकस एकस दो से छोटा हो इसका तात पर ये है कि यदि एकस बढ़ता है तब एकस बढ़ेगा खुले अंतराल आई पर एक फलन एफ निरंदर हिरासमान होता है यदि एकस दो से छोटे अंतराल एकस एक के साथ आई के अंतरगत प्रतेक एकस एकस दो के लिए हमारे पास एकस एकस दो से बढ़ा हो इसका तत पर ये है कि यदि एकस बढ़ता है तब एकस घटेगा बिंदू x1 y1 पर वक्र y बराबर fx के लिए स्पर्श रेखा का समिकरण है y घटा y1 बराबर बिंदू x1 y1 पर dy बटा dx गुणा x घटा x1 बिंदू x1 y1 पर वक्र y बराबर fx के लिए अभी लंब का समिकरण है y घटा y1 बराबर बिंदू x1 y1 पर घटा 1 बटा dy बटा dx गुणा x घटा x1 fx जमा डेल्टा x का निर्पेक्ष मान है fx जमा डेल्टा x गुणा f-x माना की फलन fx वास्तविक मानों वाला फलन है तथा c fx के प्रांध में कोई आंतरिक बिंदू है तब fx को x बराबर c पर एक सा बेक्ष उच्चिस्थ कहा जाता है यदि h के सभी धनात्मक और धनात्मक मानों के लिए जहां fc fc जमा एस से बड़ा हो परियाप्त छोटा हो माना की फलन fx एक वास्तविक मानों वाला फलन है तथा c fx के प्रांध में कोई आंतरिक बिंदू है तब x बराबर d पर fx को एक सा बेक्ष निम्निश्थ कहा जाता है यदि h के सभी धनात्मक और धनात्मक मानों के लिए जहां fd fd जमा h से छोटा हो परियाप्त छोटा हो यदि fx एक बन अंतराल a b पर परिभाशित कोई फलन है तब x बराबर c पर इस फलन को निरपेक्ष उच्चिस्थ कहा जाता है तथा c a b के अंतराल a b पर परिभाशित कोई फलन है तब x बराबर d पर इस फलन को निरपेक्ष निम्निश्थ कहा जाता है तथा d a b के अंतरगात आता है यदि a b के अंतरगत सभी x के लिए fx fd से बढ़ा या पराबर हो माना की f एक बंद अंतराल i पराबर a b पर एक संतर फलन है तब f निरपेक्ष उच्चिस्थ कमान होता है तथा f i में कम से कम एक बार इसे ग्रहन करता है इसके अलावा f निरपेक्ष उच्चिस्थ कमान भी होता है तथा f i में कम से कम एक बार इसे ग्रहन करता है माना की f बंद अंतराल i पर एक अफकलज फलन है तथा माना की c i का कोई अंतरिक बिंदू है तब f' c बराबर शुन है यदि f c पर अपना निरपेक्ष उच्चिस्थ कमान ग्रहन करे f' c बराबर शुन है यदि f c पर अपना निरपेक्ष निम्निश्थ कमान ग्रहन करे